दोस्तो इस दुनिया में रेप्टाइल की हजारों परजातियां मजूद हैं जिनमें से कुछ रेप्टाइल बहुत ही सधारण हैं वहें दूसरी तरफ रेप्टाइल के कुछ ऐसी परजातियां हैं जो बहुत ही खतरनाग हैं ये इतनी खतरनाक हैं कि ये किसी इंसान या जीव को पल भर में ही मार सकती हैं तो दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आपको दुनिया के ऐसे ही सबसे खतरनाक और जरेरे रेटाई से रूबरू कराने जा रहे हैं जिनके पास कोई जीव या इंसान जाने पर दस बार सुछते हैंँ तो दोस्तो दिल थाम के बैठी है और तयार हो जाए दुनिया के सबसे खतनाक रेप्टाइल से मिलने के लिए जिन्होंने दुनिया भर के इंसानों और जीवों को परिसान करके रखा है नम्मर फाइब गिला मांस्टर दोस्तों गिला मांस्टर जारीली चिप्कियों की एक पर जाती है और ये मैक्सिकन वियर डेड लिजार्ड की काफी करेबी भी मानी जाती है गिला मांस्टर अमेरिका के साउथ वेस्टर और सोनारा के नार्थ वेस्टर मैक्सिकन इस्टेट मे पाय जाती है, इस छिप्किली की लंबाई दो फिट तक होती है लेकिन ये बहुत ही धीमे चलती है और ये ज्यादातर छोटे जीवो चिडियों और अंडों को खाती है ये अधित्तर पहाडी और चटानों वाली जगह पर रहती है इसलिए इसका इंसानों से सामना बहुत ही कम होता है लेकिन माना जाता है कि ये कोब्रा की तरद दूर से ही थूख सकती है और इसका जहर इतना जहरीला होता है कि अगर ये एक बार काट ले तो इंसान का मौत ताय हो जाता है अगर आपको भी लगता है कि कच्छुव धीमे और सांत जी होते हैं तो इस कच्छुव के बारे में जानने के बाद आपकी भी गलत फ्यामी दूर हो जाएगी ये कच्छुव अमेरिका के कुछ हिस्तों में पाय जाता है और इसकी लंबाई 30 इंच तक और वजन औसत इंसानों से भी जादा यानि की लगबख 100 किलो तक होता है जो इसे दुनिया का सबसे भारिक कच्छुव बनाता है ये कच्छुव सरवहारी होते हैं जो घास और मास दोनों को खाते हैं ये पाने के अंदर जादा खतरनाक तो नहीं माने जाते हैं लेकिन पाने के बाहर ये जादा गुच्सेल बन जाते हैं और ये गुच्से में सामने आने वाले किसी भी चीज को खा सकते हैं इसके काटने किताकोट एक भालु से भी जादा होती है याने कि किसी इंसान की अंगुली को यह एक भार में अलग कर सकते हैं नम्मर थ्री रेक्यूलेटेट पाइथन तभी सापों की परजातियों में रेक्यूलेटेट पाइथन सबसे लंबे होते हैं और यह कुछ ACI देशों जैसे भारत चीन और सिलंका के कुछ हिस्तों में पाया जाते हैं इसकी लंबाई 6-24 फिट तक होती है और इसका वजन 100 किलो से अधिक होता है यह ऐसे साप की परजाती है जो पूरी उम्र तक बढ़ते ही रहते हैं यह बहुत अच्छे तैराक होते हैं इसलिए अधिकतर ऐसे जगह पर रहना पसंद करते हैं जहां पानी नजदीक हो और यह अन अजगरों की तरह जहरीले नहीं होते हैं लेकिन इसका बड़ा और भारी सरीर इनने दूसरी अजगरों से ज़्यादा खतरनाग बनाता है यह अपनी सिकार को लपेट कर उसका दम घोड देते हैं इसके बाद उसे पूरा निगल लेते हैं वैसे तो यह अन छोटे जानरों को ही खाते हैं लेकिन कुछ मामलों में ऐसे भी हैं जो इनसानों को भी इन्होंने खाया है दोस्तों कुमोडो ड्रेंगन पर जाती कि यह चिपकिली इंडोनेसिया के दीपो में पाया जाती है यह चिपकिली पूरी दुनिया की सबसे खतनाग और जहरेली चिपकिली है यह आमत्वर पर पानी और जमीन दोनों जगों पर अराम से रह सकती है इस चिपकिली का कार 10-12 फिट और वजन 80-90 किलो ग्राम तक होता है यह चिपकिली दिखने में भूरे रंकी होती है यह चिपकिली पूरी दुनिया की सबसे खतनाक और जहरी रिली परजातियों में से एक मानी जाती है यह अपने सिकार पर पलंग जपकते ही हमला बोल देती है इसकी विसाल जी इसका प्रमुख खतियार है इस चिपकिली की एक और बड़ी खास बात यह है कि यह अपने सिकार को सुंग कर पाचान लेती है और इस पर हामला कर देती है और अपना जहर सिकार के अंदर डाल देती है और जहर डालने के कुछी दूर जाने के बाद सिकार बेहोसो कर मर जाते हैं और कमूरो ड्रेंगन द्वारा इंसानों पर भी हामला करने का मामला बहुत बार आग चुका है दोस्तो अभी उपर बताय हुए रेटाइल में से अगर कोई आपको कट ले और आप समय पर इलाज करा ले तो आप बच भी सकते हैं लेकिन साल्ट वाटर क्रोकोडाइल एक ऐसा रेटाइल है जो कि जो भी इसके इलाके या पाने में आता है चाहे वो इनसान हो या फिर सेरी क्यों नहों उसका इस क्रोकोडाइल से बच पाना नामुनकिन सा होता है ये जमीन के मुकाबले पाने में बहुत ही तेज होते हैं इसलिए किसी का भी पानी में इससे बच पाना नामुनकिन सा लगता है ये मगरमच सबसे बड़े रेप्टाइल में से एक माने जाते हैं इसका जबड़ा बाकी मगरमच्छों के मुकाबले बड़ा होता है और इसके जबले के काटने किताकट सबसे ज़्यादा मानी जाती हैं जो कि किसी के खोपड़ी को भी एक ही बार में तोड़ सकते हैं इस क्रोकोडाइल की लंबाई बेस पूट और वजन 1300 किलो ग्राम तक होता है और आपको बता दें कि जिस देश के खारे पानी में यह भाए जाते हैं वहां के लोगों को पानी में नहाने जाना सकत मना रहता है तो दोस्तों यह थे दुनिया के 5 सबसे खतेनाख रेटाइल इन सबी डेटाइल में से सबसे खतरनाक आपके हिसाब से कौन है उसका नाम आप कॉमेंट करके बताए और इस वीडियो को लाइक कीजिए साथ में चैनल को सस्क्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेज कीजिएगा जिससे लेटिस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको ट